जब तक मोदी योगी शहा बनाते हैं प्लैट तब तक हिमन्ता असम में ले आते हैं तबाही मुस्लिम देश कहते हैं ठेरो ठेरो हिमन्ता हिमन्ता कहते हैं मदर्सों को तोड़ो आतंकियों को पकड़ो आतंकी शोगी मोधी पर कर रहे थे रिसर्च इधर असम में आया दोनों का एडवांस वर्जन पाकिस्तान में भी योगी मोधी से जादा एक नाम की चर्चा इन दिनों हो रही है दुनिया भर के 57 मुस्लिम देशों में इस नाम की गूंज है जानते हैं कौन है जब करनाटक में योगी बीजेपी की नीव रख रहे थे उसी वक्त असम के हिमंता विस्वा के एक्शन से पूरा असम हाहा कार मचा रहा था CM ऐसे जो सोचते कम है काम जादा करते हैं मूड बना लिया तो बना लिया बात फाइनल इंतिजार नहीं रोक सको तो रोक लो एक्शन तो होगा ही असम के मदर्सों पर बुल्डोजर ऐसा चल रहा है जैसे मोदी ने साल 2019 में पाकिस्तान के आतंकी बंग्रों पर सर्जिकल स्टाइक की सीम हेमंता इतने नराज क्यों है मदर्सों में ऐसा क्या चिपा है हेमंता क्यों ऐसा कर रहे है ये देश के लिए क्या खत्रा है असम के मदर्सों पर इतना एक्शन क्यों हो रहा है मोदी ने CM हेमंता को खुली छूट दे दी बंगाल, बंगलादेश, पाकिस्तान में क्यों खलबली मची है वो हम आगे आपको बताएंगे दरअसल हेमंता के आदेश के बाद एक महीने में तीन-तीन मदर से तूट गए CM के आदेश के बाद असम में ताबड दोड गिरफतारी और एंकाउंटर का जोर है मदर सोपर बुल्डोसर का सिजला चर रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ महीने में कई आतंकी पकड़े गए कई मॉड्यूल का खुलासा हुआ ऐसे दरजनों को गिरफतार किया गया जो असम के है लेकिन कनेक्शन आतंकी संगठन से है इसलिए असम के CM ने एक सुर्मा प्लैन बनाया असम में दो इमामों को गिरफतार किया गया इमामों की गिरफतारी के बाद ऐसा आदेश आया जो इंडिया में शायदी कोई लागू कर पाएं समझे जरा कोई भी बाहरी राजे से मुस्लिम स्कॉलर या इमाम आएगा तो उसकी रिपोर्ट सरकार को देनी होगी CM हेमंद वा विस्वा ने SOP जारी करके खुला मैसिज विजवा दिया है जो आतंकियों का साथ देगा उसे हम छोड़ेंग रही कोई संदिक मुस्लिम को रिष्टेदार बना कर बुलाता है तो घर भी तूटेगा जिन्द की जेल में सर जाएगी अब तक असम में सैंतिक संदिक्तों को गिरफतार किया गया है जानी असम आतंकी हब बनने वाला था शोगी ATS के सहारे पूरे UP को कंट्रोल कर रहे है जबकि हमंत्वा विस्वा कंट्रोल रूम में बैट कर पूरा असम कंट्रोल कर रहे है असम में एक्शन होता है तो दुनिया के कई देशों को दर्ध होता है पेट में दर्ध, सिर्थ में दर्ध और दिल बैठे लगता है लेकिन हमंत्वा विस्वा ने साफ कर दिया है दिल में दर्ध हो, पेट में दर्ध हो, सर में दर्ध हो हम छोडेंगे नहीं, रुकेंगे नहीं क्योंकि 20 अगस्त को दो इमाम पकड़े गए उनके तार आतंकी संगठनों के साथ जुड़े अलकाइदा के साथ बंगलादेशी आतंकी संगठन के साथ असम में भारी गुजबैट की प्लैनिंग थी मदरसों में तालीम भी जाने वाली थी भारत को हिलाने की तैयारी थी दरसल अलकायदा नाम के आतंकी संगठन के निशाने पर असम है, जो दावा करते हैं, गो टू असम और इंडिया को वही से कंट्रोल करो, हिमन्तवा का एक्शन राष्ट के नक्षे के लिए जरूरी है, तो कि पिछले कुछ दिनों में अलकायदा के 30 आतंकी गिरफतार हुए, अब एक्शन में धेरी हुई, तो बहुत बड़ी चूक हो जाएगी, हिमन्तवा विश्वा देश के पहले CM है, जो कहते हैं मुस्लिम अलब संख्यक नहीं है, उन्हें इसका लाव नहीं मिलना चाहिए, असम में 35 प्रतिशत मुस्लिम अबादी है, CM हिमन्तवा बार बार अल बादित हो जाएगा, लोग आज उससे पूछते हैं कि क्या जो कश्मीर में हुआ, असम में भी होगा, तो मैं उनसे कहता हूँ ऐसा नहीं होगा, असम में देश का निया मॉडल बनेगा, इसलिए एक्शन भी होगा, शक्टी भी होगी और राश्ट की सुरक्षा भी होगी, असम सरकार के काम का अंदाजा बता रहा है कि सरकार के पास किसी बड़ी आतंकी संगठन की पूरी रिपोर्ट है, इसलिए सी एम, हिमनता का एक्शन साफ है, राजे के साथ राश्ट का हिद, असम में बनगलादेश के रास्ते-लकाईदा का पूरा गैंग एक्टिव है, अस करने की खुली छूट हे मंत्वा को दे रखी है अगर नहीं देते तो ये देश का नुकसान होता इसलिए हे मंत्वा की स्पीड शोगी से भी तेश दिखाई देती है इससे मुस्लिम देशों में खलवली मची हुई है गिलो रिपोर्ट ड्यूजवर्ल इंडिया